दोस्तों आप यकीन नहीं करोगे पर आज हम कोलकाता के एक ऐसे एयरपोर्ट में आ गए हैं जहां आप अपना खुद का प्राइवेट जेट बुक कर सकते हो, वो भी सिर्फ लंच और डिनर करने के लिए। सच बताऊं दोस्तों, आज तक मैंने कभी भी फ्लाइट में ट्रैवल नहीं किया था क्योंकि मुझे बहुत डर लगता था कि कहीं प्लेन क्रैश हो गया तो।
Okay.
मेरी जिंदगी बहुत प्यारी थी मुझे, पर जब से शादी हुई उसके बाद से मुझे मौत से डर नहीं लगता। इस Excitement में हमने पूरा का पूरा प्लेन अपने लिए बुक कर लिया।
Nice.
अब आती है खाना ऑर्डर करने की बारी।
Oof.
ये जिम्मेदारी हमने हमारी इन लड़कियों को दे दिया था। और दोस्तों पिछले एक घंटे से ये दोनों मेन्यू बुक को ऐसे देख रहे थे जैसे वो मामा जी के शादी का एल्बम हो।
Hey.
कसम से इतनी शिद्दत से अगर इन लोगों ने स्कूल में पढ़ाई की होती ना तो आज आईएएस बन गए होते।
अबे चुप ना बे।
हमारी बहन का गुस्सा करने का कारण जब हमने पता किया तो पता चला ये हमारी बहन का एक चाल है। जल्दी जल्दी ऑर्डर कर दोगे तो जल्दी खाना आ जाएगा, फिर आपको जल्दी से प्लेन से उतार दिया जाएगा। सो प्लेन के अंदर देर तक बैठ के एसी का आनंद लेने का निंजा टेक्निक है, ऑर्डर लेट से करो। जब तक ऑर्डर आया तब तक मैंने पानी पी के काम चला लिया।
Nice.
फाइनली खाने का ऑर्डर प्लेस हो जाता है और उस खुशी में झूम उठते हैं हम।
Okay.
ये देखो सूप आ गया और सबको पता है जब तक ये स्टेटस में ना डाले लड़कियों का खाना हजम ही नहीं होगा। तो मेरी बहन लग गई सस्ती रील्स बनाने में। अब तक हमारा प्लेन तीस हजार फीट की ऊंचाई में पहुंच गया था और पिछले तीस मिनट से हम अपने खाने का भी इंतजार कर रहे थे कि अचानक मुझे जोर से सुसु आ गया और मैं चला टॉयलेट ढूंढने। फिर मुझे पता चला इस प्लेन में टॉयलेट है ही नहीं।
Oof.
सुसु करने के लिए मुझे प्लेन से उतरना होगा। मन किया खिड़की खोल के यहीं से कर दूं सुसु, पर सोचा खामों का पूरा शहर भीग जाएगा। फिर मैंने अपनी दरिया दिली दिखाई और सुसु को रोक के रखा सफर खत्म होने तक।
Okay.
दोस्तों आपको याद होगा जब लास्ट टाइम हमने अपनी बहन को बोला था खाना सर्व करने को, तो उसने हमारे साथ नाइंसाफी की थी और अपने हिस्से में पनीर का ज्यादा टुकड़े ले गई थी। तो इस बार हमने वो रिस्क नहीं लिया और प्लेन के एयर होस्टेस को ही बोल दिया खाना सर्व करने को, जिसे देख हमारी बहन आग बबूला हो रही थी।
Nice.
तुम लोग बहुत बुरे हो यार, मुझे खाना सर्व करने नहीं दिया।
हमारे सोसाइटी के चुगलीखोर आंटी लोग जब अपने पड़ोसियों के घरों में झांकते रहते हैं ना तो बिल्कुल ऐसे ही दिखते हैं। <laughs> फाइनली इंतजार की घड़ियां खत्म होती है और हमारा खाना आ जाता है। ऑर्डर किए गए ये सारे आइटम्स तो समझ में आ रहे थे, पर ये नाइन्टी रुपीस की एक रोटी समझ में ना आई। हमारी पिछली सात पीढ़ी ने भी कभी इतनी महंगी रोटी ना खाई होगी यार।
Nice.
कुत्तों के खाने लायक एक ही ऑप्शन था।
ओ अच्छा अच्छा, फिर ठीक है। वेट, क्या दोस्तों कुत्तों के खाने लायक चीज इसने मेरे लिए क्यों मंगाई?
Hey.
एक काम करिए, ये स्पेशल आइटम्स मुझे सर्व करिए और वो रोटी चावल इन दोनों को।
बहन ने फाइनली अपनी असली रूप दिखाई दी, अपने लिए सारे डिलीशियस आइटम्स मंगा ली और हमारे लिए बस रोटी और सूखी चावल मंगा दी। हाँ भाई तू डाल और डाल और डाल, हाँ भाई पूरा कटोरी खाली कर दे सारे।
Okay.
Guys देखो इतनी ऊंचाई में आके इतने पैसे खर्चे करने के बाद हमको क्या खाना पड़ रहा है। टिंडे की सब्जी, चावल और सूखी रोटी। मैडम अपने प्लेट से थोड़ा सा पनीर दोगे? अरे नहीं नहीं कुछ नहीं, कुछ नहीं चाहिए। चलो कोई ना, बहन ने ऑर्डर किया है तो कुछ सोच के ही किया होगा।
ऐसे कौन पानी पीता है यार, कोई तो मुझे इन दोनों से बचाओ। ये कौन सा स्टेशन आया यार? आपको तो पता ही होगा नींबू सोने के भाव में बिक रहा है। तो हमको ये फिंगर बोल में हाथ धोना रास नहीं आया और हमने चुपके से हाथ धोने का एक्टिंग किया और सारे नींबू को पानी में निचोड़ के उसमें थोड़ा सा नमक डाल के मस्त नींबू पानी बना दिया और P भी लिया।
Nice.
आप भी ट्राई कर सकते हो दोस्तों।
Okay.
दोस्तों हमने खाना खत्म ही किया था कि अचानक से जोर से आवाज सुनाई देती है और जहाज जोर जोर से हिलने भी लगती है। इसलिए मैं प्लेन में सफर नहीं करता था दोस्तों। लगता है हमारे जाने का वक्त आ गया दोस्तों, बचा। दोस्तों मुझे अभी तक समझ में नहीं आया कि मेरी बहन ने कुत्तों की फेवरेट रोटी मेरे लिए क्यों मंगाई।
La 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 no!